How to downgrade iOS 18 beta to iOS 17 stable version. Yes guys, without laptop and PC and without paid software. Yes, तो गाइस जैसा कि मुझे काफ़ी कमेंट्स आए कि भाई आप ऐसा कोई तरीका बताएं जिसमें हमें कोई पैसा ना देना हो, कोई पेड सॉफ्टवेयर इस्तेमाल ना करनी पड़े और हम अपने आईफोन को Downgrade कर पाएँ iOS 18 beta to 17 में स्टेबल वर्जन में जा पाएँ, ठीक है। तो ये वीडियो वाकई में बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है, क्योंकि मैं इसको इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि मुझे कमेंट आए थे कि भाई आपने जो बताए हैं वो पेड हैं, तो इसलिए क्यों ना आपको ऐसा तरीका बताया जाए जिसमें आप कर पाएँ अपने Downgrade आईफोन को और इसके लिए आपको कोई चार्जेस पे ना करने पड़े, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको अपना आईफोन दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं यहाँ पे जो करंटली मेरा आईफोन है फोर्टीन प्रो मैक्स, और ये जो है बीटा पे रन कर रहा है iOS 18 की, और मैं इसको अभी Downgrade करने वाला हूँ आपके सामने, और मैं कोई भी चार्जेस वगैरह कुछ भी नहीं देने हैं। बहुत ही अच्छी वीडियो है तभी बता रहा हूँ मैं आपको। और साथ के साथ दोस्तों इसमें जो है सबसे पहले आपको काम ये करना है कि अपने आईफोन का डेटा जो है बैकअप ले लो, चाहे तो आईक्लाउड में ले लो। वैसे मेरे को पता है यहाँ पे iOS 18 यूज़र जो है बैकअप तो ले नहीं पाएंगे क्योंकि इन्होंने बीटा वर्जन में इंस्टॉल कर लिया है, बट कोई नहीं, आप जितना आपका फोटोज़ वीडियोज़ है वो आप एक काम करो आईक्लाउड में या फिर आईट्यून जो एक सॉफ्टवेयर आती है उसमें आप बैकअप ले लो कंप्यूटर लैपटॉप में, ताकि आपका डेटा सेफ रहे। वैसे जो मैं आपको प्रोसेस बताऊंगा उसमें आपका डेटा लूज भी नहीं होगा, बट फिर भी फोर्टी परसेंट चांस होते हैं कि हो सकता है, बट फिर भी आप यहाँ पे बैकअप ले लेना, ठीक है। अब मैं आगे आपको बताता हूँ कैसे आपने करना है, कोई पैसा नहीं देना है और ये सॉफ्टवेयर जो है बिल्कुल ही मुफ्त में है, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे जो है एक सॉफ्टवेयर निकल के आती है जो कि आपके लैपटॉप एंड PC में होती है, जिसका नाम है थ्री you tool. जी हाँ गाइस, इस सॉफ्टवेयर के लिए आपको कोई पैसा नहीं देना होता है। ये सॉफ्टवेयर जो है सेम टू सेम वही वर्क करती है, आप Downgrade कर सकते हैं, डेटा बैकअप ले सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, और ये ईजी भी है। मैं इसको तीन सालों से यूज़ कर रहा हूँ। आपको मैं इसके फीचर्स दिखाता हूँ। आप क्या करना है, थ्री you to लिखो जाके क्रोम ब्राउजर पे, वहाँ पे इसको इंस्टॉल कर लेना, डाउनलोड कर लेना, बिल्कुल ही मतलब कोई चार्जेस नहीं है, कुछ भी नहीं देना आपको, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद आप इसको क्या करेंगे, ओपन करेंगे। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो इसको आपने ओपन करना है यहाँ पे इस तरीके से, ठीक है। और आपने अपने फ़ोन को कनेक्ट कर देना है, ठीक है। जो भी आपका iOS 18 से है उसको आप इस तरीके से कनेक्ट कर देना है। कनेक्ट करने के बाद आप देख पाएंगे इस तरीके से आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। जो भी आपको बेसिक सारा कुछ यहाँ पे शो कर रहा है, ठीक है। तो आपको ना ये तीन ऑप्शन मिल रही होंगे ऊपर देखो इस तरीके से, डिवाइस, उसके बाद आ रहा है ऐप्स और ये सब। तो आपको यहाँ पे इस तरीके से जाना है, ये वाला ऑप्शन पे जो टूल बॉक्स से पहले आ रहा है इस वाले पे जाना है आपको, ठीक है। मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ, इस वाले पे जाना है। क्लिक करोगे ना तो आप देखोगे कि यहाँ पे इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा। एंड ये देखो यहाँ पे ना सारा कुछ देखने को मिल जाता है। जैसे कि अगर आपका आईफोन अभी 18 पे रन कर रहा है तो आपको सारी फर्मवेयर दिखा देगा। यहाँ पे देखो पुरानी वाली, जैसे कि ये देखो स्टेबल वर्जन वाली है, मैंने अभी डाउनलोड करी है, ठीक है। तो अगर आप जैसे 18 पे हो, 17 पे जाना चाहते हो, स्टेबल वर्जन पे जाना चाहते हो, तो वो भी आपको यहाँ पे सारी फर्मवेयर मिल जाएंगी। अब जैसे कि ये मेरा जो आईफोन है जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ, अभी इस तरीके से लेके जाता हूँ, ठीक है। इसका देखो आप सबसे पहले सॉफ्टवेयर वर्जन देखो यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके से चेकआउट करो, यहाँ पे बीटा वर्जन जो है मैंने ऑफ कर रखे हैं, बट मैंने एक बीटा इंस्टॉल कर रखी है अपने आईफोन के ऊपर। इस तरीके से इसको ऑफ करके आपको दिखा देता हूँ। करंटली जो वर्जन है आप देखो 18 चल रहा है, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको इस तरीके से जो मेरे फ़ोन में यहाँ पे लैपटॉप में डाउनलोड ही दिखा रहा है ना, आपको इस तरीके से आएगा इंपोर्ट एंड डाउनलोड। तो आपको डाउनलोड के बटन पे क्लिक करके इस फर्मवेयर को डाउनलोड कर लेना, जो कि इसका साइज इस तरीके से होगा। तो मैंने यहाँ पे 17.6.1 को इंस्टॉल करना है, जो कि स्टेबल वर्जन है। आप चाहें तो आरसी भी कर सकते हैं, बट स्टेबल करना, आरसी वगैरह मत करना, ठीक है। तो स्टेबल वर्जन यही है जो कि आपको पता है 17.6.1, जो कि अभी स्टेबल है, लेटेस्ट है, ठीक है। तो अभी मेरे को इस पे जाना है, ठीक है, और मैं अभी 18 पे हूँ। तो अभी आपको क्या करना है, इसको इस तरीके से डाउनलोड पे क्लिक करना है। यहाँ पे ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा, यहाँ पे शो करेगा डाउनलोड की फाइल।
मैं आपको दिखाता हूँ इस तरीके से, ठीक है। तो मैंने इसको ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया। इस तरीके से यहाँ पे आप जब क्लिक करोगे ना, इस तरीके से डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। मैं आपको दोबारा दिखा रहा हूँ, ये देखो। अब ना यहाँ पे आपको बहुत ही एक मेन चीज़ फोकस करनी है, जो कि यहाँ पे आपको आएगा रिटेन यूजर डेटा, यानी कि अगर आप इस ऑप्शन को कर देते हैं ना सिलेक्ट, तो आपका जो डेटा है ना आईफोन का वो भी डिलीट नहीं होगा, वो भी आपका कुछ भी नहीं होगा, आपको वापस मिल जाएगा, ठीक है। बट अगर आप क्विक कर देंगे तो इसमें आपका डेटा जा सकता है। तो वैसे इसमें जो है थोड़े से जो है फोर्टी परसेंट चांसेस होते हैं कि आपका डेटा लूज हो जाए, तो बट ये वाला ऑप्शन आपने इनेबल रखना है, ये वाला, ये आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये जैसे ये वाला है, इसके अंदर रिटेन यूजर डेटा, ठीक है, इस पर आप सेलेक्ट कर देना। उसके बाद यहाँ पे आएगा फ्लैश का बटन, इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपका आईफोन जो है Downgrade होना शुरू हो जाएगा और आप अपने आईफोन को डिस्कनेक्ट मत करना, ये जो है पंद्रह से बीस मिनट लेगा, ये आपको Downgrade करके दिखा देगा सक्सेसफुली, ठीक है। बट अगर आपका डेटा जो है यहाँ पे लूज हो जाता है तो इससे पहले आप यहाँ पे अपने आईफोन का बैकअप भी ले सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, इस तरीके से जाएगा, देखो यहाँ पे आ रहा है, इस तरीके से टूल बॉक्स पे जाना और यहाँ पे आपको आएगा बैकअप एंड रिस्टोर, यहाँ से बैकअप नाउ पे क्लिक करके अपना सेलेक्ट करके डेटा यहाँ पे पासवर्ड वगैरह जो क्रिएट कर लेना और यहाँ पे बैकअप ले लेना। बैकअप लेने के लिए आप आईट्यून का भी सहारा ले सकते हैं, आईट्यून जो है बेस्ट रहेगा, बैकअप ले लेना, ठीक है। तो ये जो है यहाँ पे बैकअप लेने के लिए आपको यहाँ पे मैनेज वगैरह बताता है, यहाँ पे इस तरीके से पासवर्ड वगैरह पता नहीं क्या चीज़ है, बट ये जो है आप कर लेना। बट यहाँ पे डेटा लूज नहीं होगा, चांसेस तो हैं कि थोड़ा सा हो सकता है बट ज़्यादा नहीं, ठीक है। बट ये जो है सॉफ्टवेयर आपका Downgrade कर देगा हंड्रेड परसेंट। तो दोस्तों यहाँ पे यही है कि आप अपने फ़ोन को इस तरीके से, जैसे मैं फ्लैश पे क्लिक करता हूँ, थोड़ा सा मैं आपको दिखाई देता हूँ, जैसे क्लिक करूँगा ये देखो यहाँ पे आ रहा है इस तरीके से कि आपका डेटा लूज़ हो सकता है, बट यहाँ पे हमने फिर भी सिलेक्ट किया हुआ कि हमारा डेटा लूज़ ना हो, और इस तरीके से आपका दिखा रहा है कि यहाँ पे आप फिर भी बैकअप ले लेना, ठीक है। बट ये काम कर देगा, फ्लैश पे क्लिक करोगे देखो यहाँ पे आएगा यस करो एंड ये जो है प्रोसेस चालू हो जाएगा। आप इस तरीके से यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसको फुली कंप्लीट होने देना। तो गाइस कुछ इस तरीके से आपको जो है एक सॉफ्टवेयर मैंने बता दी जो कि है थ्री you tool, आप इसकी मदद से अपने फ़ोन को Downgrade कर सकते हैं। क्योंकि मुझे काफ़ी कॉमेंट आ रहे थे कि भाई आपने पेड जो है बताई है, आप कुछ ऐसा बताएं जिसमें हमें कोई देना ना पड़े पैसा। तो ये जो है आप इसके वैसे इसका इस्तेमाल Downgrade के लिए नहीं, आप किसी भी काम के लिए कर सकते हैं। फाइल ट्रांसफर करना चाहते हैं, डाटा ट्रांसफर करना चाहते हैं, उसके लिए भी कर सकते हैं। मैं खुद पर्सनली इसको यूज़ करता आया हूँ। तो दोस्तों ये है, मैंने वीडियो में बता दिया कि कैसे आप अगर कोई पैसा नहीं देना चाहते हो तो ये सॉफ्टवेयर इस्तेमाल कर लो, आपका Downgrade हो जाएगा फ़ोन सक्सेसफुली। बट आपको ध्यान से करना है जो मैंने आपको बताई है, ठीक है। डेटा बैकअप जरूर लेना, चाहे आईट्यून से ले लो चाहे आईक्लाउड में ले लेना, ले लेना, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys.